एक प्रॉब्लम आ रहा है कि जब हम फ़ोन पर किसी से बात करते हैं तो फ़ोन अपने आप जो है म्यूट हो जाता है और किसी का आवाज़ जो है सुनाई नहीं देता है जिससे हम बात कर रहे हैं। इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं और ये क्यों होता है, थोड़ा इस चीज़ को समझते हैं। देखिए दोस्तों, Android phone जो है उसमें यह प्रॉब्लम बहुत आम हो गया है और मैं आपको बता दूं कि गूगल ऐप्स जो होते हैं उसमें आपका जो है एक एंड्रॉयड डायलर होता है और इसी डायलर के चलते यह समस्या उत्पन्न हो रही है। कहने का मतलब है प्रॉक्सिमिटी सेंसर होता है, उसके चलते यह समस्या आती है और प्रॉक्सिमिटी सेंसर तब तो अपने आप एक्टिवेट हो जाता है जब फ़ोन में कोई फिजिकल टच होता है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर क्या होता है इसको मैं समझाऊंगा, लेकिन सबसे पहले यह प्रॉब्लम कैसे ठीक करना है उसको समझ लीजिए। तो यह समस्या अगर आपको सॉल्व करना है तो जैसे कि फ़ोन पर आप किसी से बात कर रहे हो तो फ़ोन को उठा के कान के पास ले जाते हो, उससे पहले आप power button को जो है ना एक बार दबा दीजिए ताकि वो जो है ना फ़ोन में वो मतलब कि जो अंधेरा हो जाए, तो यह समस्या नहीं होगी। या फिर एक काम आप और भी कर सकते हो कि फ़ोन में जो आपका कॉलिंग ऐप होता है, जैसे कि आप कॉल कर रहे हो तो वो कॉलिंग ऐप से ही कॉल हो रहा है, तो आप उसको मिनिमाइज कर दीजिए। उसको मिनिमाइज कर दीजिएगा तो भी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। उसके बावजूद भी अगर यह प्रॉब्लम हो रहा है तो आप जो है गूगल डायलर जो एंड्रॉयड डायलर होता है उसके जगह पर ट्रू कॉलर का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। उसके बाद भी ठीक नहीं हो रहा है तो एक काम कीजिए, आप अपने फ़ोन में factory reset कर दीजिए, उससे समस्या सॉल्व हो जाएगा। factory reset करने से पहले अपने फ़ोन में जितने भी डाटा है उसको पहले बैकअप ज़रूर कर लीजिएगा, यह बहुत ज़रूरी है। रीसेट करते समय सारा डाटा आपका डिलीट हो जाता है। आजकल बहुत सारे फ़ोन अपने खुद के डायलर ऐप्स जो है ऑफ़र करते हैं, तो उनके डायलर ऐप को भी आप इस्तेमाल करके यह समस्या को आप सुलझा सकते हो। गूगल प्ले स्टोर में बहुत सारे डायलर ऐप्स हैं, आप उनका भी इस्तेमाल वहाँ पर कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोग समझ लेते हैं, आपके मन में क्वेश्चन आ भी रहा होगा कि ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि आजकल जितने भी फ़ोन आ रहे हैं उसमें एक स्टैंडर्ड फीचर आ रहा है, समझे। उसमें होता क्या है कि जब आप फ़ोन को कान के पास ले जाते हो तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि उसमें उसका टच स्क्रीन ऑटोमेटिकली डिजेबल हो जाता है, समझे। तो ये डिजेबल होता है प्रॉक्सिमिटी सेंसर की वजह से। आजकल जो फ़ोन आ रहे हैं वो ओलेड डिस्प्ले मतलब O L E D display वाले होते हैं, जिसमें कि यह प्रॉक्सिमिटी सेंटर जो है ना, सेंसर जो होता है डिस्प्ले के अंदर में लगा होता है। जय हिंद दोस्तों।